हेलो दोस्तों, मैं rakesh choudhary आपका mathematics टीचर वेलकम करता हूं Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। हम बात कर रहे हैं एडवांस mathematics के topic number system and algebra की, और उसमें हम पार्ट देख रहे हैं पार्ट नंबर 29, और हम फॉलो कर रहे हैं Rakesh Yadav क्लास नोट्स को। क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है आपका 122 122 के बारे में क्या कह रहा है और क्या पूछ रहा है, देखिएगा। आपको कह रहा है x plus y minus z minus one का whole square plus z plus x minus y minus two का whole square plus z plus y minus x minus four का होल स्क्वायर इक्वल्स टू है जीरो। तो आपको पूछ रहा है कि x plus y plus z जो है उसकी वैल्यू क्या होगी। तो देखिएगा, जैसा कि हमने पिछले पार्ट में भी कई क्वेश्चंस किए थे और उस समय मैंने आपको कहा था जब कभी भी आपको स्क्वायर का सम मतलब टोटल जीरो के इक्वल दे रखा हो तो वो उसी समय पॉसिबल हो सकता है जब हर एक स्क्वायर की वैल्यू किसके बराबर हो, जीरो के बराबर हो। तो आपको तीन स्क्वायर दे रखे हैं, उनका टोटल दे रखा है जीरो के इक्वल, तो ये तभी पॉसिबल होगा जब हर एक जो स्क्वायर की वैल्यू है वो किसके बराबर होगी, वो बराबर होगी आपके जीरो के। तो कर देते हैं हर एक स्क्वायर की वैल्यू जीरो के बराबर। तो यहां से x plus y minus z minus one equals to कितना कर दिया, जीरो। तो मैं देख सकता हूं x plus y minus z बराबर कितना आ गया, एक। जो ये सेंटर में है इसके लिए देखें तो ये भी जीरो के बराबर है, तो इसका मतलब इसके लिए हम देख सकते हैं कि z plus x minus y minus two equals to zero, तो z plus x minus y equals to कितना आ गया, टू आ गया। फिर इसके लिए अगर देखें तीसरे वाले के लिए, तो इसके लिए भी हम देख सकते हैं, तो इसके लिए अगर देखा जाए तो ये ब्रैकेट भी किसके इक्वल हो गया, जीरो के। तो इसका मतलब z plus y minus x minus four equals to zero, तो z plus y minus x equals to कितना, फोर। आपको पूछा क्या है, x plus y plus z पूछा है, तो आपको इसको, इसको और इसको ऐड करके देख लीजिए, आपका आंसर मिल जाएगा। तो ऐड कर लेते हैं इन सबको। तो इन सबको ऐड करूंगा तो क्या मिलेगा हमें, देखिए x plus y minus z plus z plus x minus y plus z plus y minus x equals to one plus two plus four. तो फोर और टू सिक्स और वन कितना, सेवन। चलिए अब हम देखें तो माइनस जेड और प्लस जेड जीरो हो गया, फिर माइनस वाई और प्लस वाई जीरो हो गया, और माइनस एक्स और प्लस एक्स जीरो हो गया। तो क्या बचा, x plus y plus z किसके बराबर, सेवन के बराबर। और आपको पूछा भी यही था कि x plus y plus z क्या होगा, तो वो होगा सेवन। सिंपल क्वेश्चन था, लिखने की जरूरत नहीं थी, बिना लिखे वर्बली भी हम देखकर कर सकते थे आंसर क्या आ रहा है, लेकिन लिखकर बता दिया ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये था क्वेश्चन हमारा 122। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 123 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 123, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 123 आपको कह रहा है five x square plus four x y plus y square plus two x plus one equals to कितना है, जीरो। तो आपको पूछ रहा है एक्स और वाई का मान क्या होगा। ठीक है, तो जो दे रखा आपको five x square plus four x y plus y square plus two x plus one equals to zero. तो हम इसके टुकड़े कर सकते हैं, फाइव एक्स स्क्वायर और ये है टू एक्स प्लस वन। तो फाइव एक्स स्क्वायर को अगर मैं लिख लूँ एक्स स्क्वायर और फोर एक्स स्क्वायर, तो फिर एक्स स्क्वायर यहां से अगर काम में लिया जाए और इसके साथ काम में लिया जाए तो आप देख सकते हैं फॉर्मूला बन रहा है। कौन सा formula, x square plus two x plus one. तो इसका मतलब इसको और इसको लेकर हम कह सकते हैं कि ये x प्लस वन का होल स्क्वायर है। खोल के देख लीजिए, वापस यही मिलेगा a प्लस बी के होल स्क्वायर के अनुसार। तो ए स्क्वायर ये रहा, बी स्क्वायर ये रहा, प्लस टू ए बी ये रहा आपके पास। चलिए अब क्या रह गया आपके पास, अब रह चुका हमारे पास four x square, y square और फोर एक्स वाई। तो इससे भी फॉर्मूला बन रहा है। तो इससे फॉर्मूला कौन सा बन रहा है, इससे फॉर्मूला बन रहा है आपका four x square plus four x y plus y square. ये फॉर्मूला देगा आपको टू एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर इक्वल्स टू में तो प्रश्न के अनुसार क्या है, जीरो ही है। क्या ये सही है, देख लेते हैं। ए प्लस बी का होल स्क्वायर है तो ए स्क्वायर ये रहा, बी स्क्वायर ये रहा, प्लस टू ए बी, तो प्लस टू ए बी, तो ये रहा प्लस टू ए बी। तो इसका मतलब इस वाले क्वेश्चन को भी हम पिछले वाले क्वेश्चन के पैटर्न में ला चुके हैं। दो स्क्वायर है जिनका सम मतलब टोटल जीरो के इक्वल है, तो ये तभी पॉसिबल होगा जब हर एक स्क्वायर की वैल्यू जीरो होगी। तो ले लेते हैं यहां से, इसकी वैल्यू जीरो, तो x प्लस वन अगर जीरो हो गया तो x की वैल्यू तो आ गई माइनस वन। एक तो यही पूछा था आपको कि x क्या होगा, तो वो आ चुका है कितना, माइनस वन।
एक आपको y भी पूछा है, तो यहां से ये वाला स्क्वायर की वैल्यू भी जीरो के बराबर होगी, तो two x plus y equals to zero, x की वैल्यू तो आपने निकाल ली है माइनस एक, तो यहाँ रख लेते हैं माइनस एक, तो दो का x से मतलब दो का माइनस एक से गुणा करवाया तो माइनस टू हो गया, ये minus two plus y equals to zero, तो y आ गया यहां से कितना, y equals to two, minus two उधर चला जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो y की वैल्यू भी आपको पूछी थी वो भी आ चुकी है कितनी, दो। तो x और y पूछे थे तो x तो आ चुका है कितना माइनस वन और y आ चुका आपका कितना दो। तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन था, वही पैटर्न था जो पिछले क्वेश्चन का था, लेकिन पिछले वाले क्वेश्चन में स्क्वायर हमें बनाकर दे रखा था, इस बार जो इक्वेशन दे रखी थी उससे स्क्वायर वाला फॉर्मेट हम लेकर आए। तो ये था हमारे इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 124 से नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स जरूर जरूर कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.